अस्सलाम वालेकुम viewers, I hope you are guys doing well. और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो please kindly subscribe my channel. Now let's start our video. Today we will discuss hair mousse. Hair mousse जो है एक स्टाइलिंग प्रोडक्ट है जो हम अपने बालों में यूज़ करते हैं। आपने शायद पहले भी सुना हो hair mousse के बारे में, तो मैं आपको इसके बेनिफिट्स बताऊंगी और उसको यूज़ कैसे करना है और क्या इसका तरीका है यूज़ करने का, वो भी आपको बताऊंगी। तो ये जो हमारे hair mousse है ये हमारे बालों में वॉल्यूम ऐड करता है। कैसे करता है वो भी आपको बताऊंगी। ये हमारे वॉल्यूम ऐड करता है। हमारे जो बाल, लड़कियों के बाल होते हैं, लड़कों के बाल होते हैं, पतले होते हैं, बेस्ट चॉइस है उन लोगों के लिए जो जिनके फ़ाइन हेयर्स हैं, थिन हेयर्स हैं, वो अपने अगर hairstyling करते वक्त अपने बालों में ल्यूमिनस लुक देना चाहते हैं, वॉल्यूमिनस लुक देना चाहते हैं, तो वो ये mousse यूज़ कर सकते हैं। आपके अगर बाल हैं, अक्सर लड़कियों के बाल होते हैं कर्ली से होते हैं और वो अपने नेचुरल टेक्सचर बालों के हेयर टेक्सचर में रहना चाहती हैं वो, लेकिन उनके बाल फ्रीजी हों, कर्ली हों, तो लेकिन हम ये यूज़ करने से, mousse यूज़ करने से उनके बालों में जो है वो फ्रीज जो है फ्रीजीनेस ख़त्म हो जाएगी। ये फ्रीज को रिड्यूस करता है और अपने बालों में शाइन देता है। अपने उनके जो नेचुरल कर्व्स होते हैं उनको मोर डिफाइन करता है उनके नेचुरल टेक्सचर को। तो ये जो है वो अक्सर स्ट्रॉन्गर होल्ड्स होते हैं, जैसे hairspray हो गया, तो ये मीडियम होल्ड है, मीडियम लेवल ऑफ होल्ड है, जो आपके डिफरेंट आपके hairstyles को मेंटेन करने के लिए डिफरेंट। अक्सर बाल हम कर्ल्स करते हैं तो हम स्प्रे करते हैं स्ट्रॉन्गर होल्ड वाला स्प्रे, तो वो कर जाते हैं हमारे बाल जो हैं। तो इससे जो है हमारे बाल जो हैं वो अकड़ेंगे नहीं, एक नेचुरल सी शाइनी सी लुक देंगे। हम कोई भी hairstyle से बनाएंगे तो कर्ल्स बना लें, स्ट्रेटन कर लें, जो भी है, तो ये काफ़ी अच्छा है। और आपने इसको मतलब कि ब्लो ड्राई करने से पहले यूज़ कर सकते हैं। और इसमें तो मज़े की बात जो है क्या है, ये जो है वो इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो हीट प्रोटेक्टिंग इंग्रेडिएंट्स होते हैं। जैसे हम ब्लो ड्राई करने से पहले, कर्लिंग आयरन यूज़ करने से पहले या फिर स्ट्रेटन करने से पहले हम जो प्रोडक्ट्स यूज़ कर सकते यूज़ करते हैं, जैसे हम ये mousse यूज़ कर सकते हैं या फिर हम कोई स्प्रे यूज़ करते हैं हीट प्रोटेक्टिंग के लिए, तो ये भी काफ़ी बेस्ट है। ये शाइन के साथ साथ हमारे हीट प्रोटेक्टिंग इंग्रेडिएंट्स में इसमें होने के लिए वजह से तो वो भी हमारा डैमेज, हमारे जो हीट रिलेटेड डैमेज होते हैं उनको भी रिड्यूस कर देगा, कोई भी मिनिमाइज़ कर देगा हमारे इम्पैक्ट ऑफ हीट को। तो आप ये इजीली यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको बात करते हैं इसको यूज़ कैसे करना है। आपने अपने बालों में, ड्राई बालों में इसको अपने पहले शेक कर लेना है अच्छे से, और उसके बाद आपने इसको जितने भी आपकी क्वांटिटी है आपके बालों की, आपके ज़्यादा बाल हैं तो ज़्यादा mousse, थोड़ा mousse ले लें, और अगर आपके थोड़े बाल हैं क्वांटिटी में, थिन बाल हैं तो, तो उससे अकॉर्डिंग टू आपकी क्वांटिटी ले लें तो बालों की। और उसके बाद आपने अपने रब करना है अपने दोनों हाथों में और अच्छे से अप्लाई कर लेना है। रूट से स्टार्ट होना है आपने बालों मतलब के स्कैल्प से, और फिर उसके बाद आपने सारे अच्छे से लगा लेना है। और उसके बाद आपने कोई भी प्रोडक्ट यूज़ मतलब कि कोई भी hairstyle यूज़ करना है या फिर कोई भी ब्लो ड्राई करना है तो आप वो स्टाइलिंग टूल जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो इसका मेरा एक्सपीरियंस जो है वो भी काफ़ी अच्छा रहा है, मैंने यूज़ किया है। मैं बचपन में सोचती थी कि जो इतने शाइनी शाइनी सी hair लड़कियों के कैसे रह लेते हैं, तो अब मुझे समझ आ चुका है काफ़ी देर से कि इस तरह ये प्रोडक्ट्स होती हैं जो हमारे बालों को शाइनी देती हैं और मीडियम सी नेचुरल सी लुक देती हैं, नेचुरल टेक्सचर आता है हमारे बालों का। तो thank you. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो ये तो प्लीज़ सब्सक्राइब।